दानिश तैमूर गालबन बोल रहे थे कि मैं अपनी बेगम आयज़ा के पैसों को हाथ भी नहीं लगाता। अगर यही सवाल आप पे थ्रो करूं मैं, क्योंकि इकरा भी माशाल्लाह सेल्फ मेड वुमन है।
हम्म। नहीं तो मैं कहूँगा वो मुझे हाथ लगाने नहीं देती।
हैं?
<laughs>
अच्छा, अगर आप एक्टर नहीं होते तो क्या होते?
मैं डॉक्टर बनना चाहता था जी।
डॉक्टर किसका, जानवरों का किसका?
नहीं सर, आप हर बात खींच के अपनी तरफ ले गए।
फिर फिर नहीं यार, यार आप क्यों, आपको फिर मतलब मतलब शेर दिख गया आपको सामने, शेर बैठा हुआ है।
<laughs> आप अपना इलाज मुफ्त करा लें बस, बाकी चाहे मेरी दुकान बंद हो जाए। हैं?
पाकिस्तान का कौन सा ड्रामा है जिसने यूट्यूब पे सबसे ज्यादा अर्न किया है और कितना किया?
खुदा और मोहब्बत ने किया है। जो मैंने सुना मार्केट में वो शायद बीस बीस करोड़ था।
बीस करोड़ सिर्फ यूट्यूब से रेवेन्यू जनरेट किया।
हाँ जी।
जावेद अख्तर साहब एक स्टेटमेंट देके गए, उसके बारे में जरा लबकुशाई कर दें।
उन्होंने भी ये बहुत मजबूरन कहा है। वो जिस मुल्क में रह रहे हैं मुसलमानों के साथ कोई बहुत ज़्यादा अच्छा सलूक नहीं हो रहा है, और वहाँ पे अगर वो ये बात नहीं करेंगे तो आगे उनके बच्चों के लिए बहुत मसाइल होंगे।
अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं Nadir Ali. एक्टिंग इनकी देखकर हो जाते हैं सब फैन। पॉडकास्ट में आ गए हैं yasir hussain.
वाह वाह, इससे अच्छा इंट्रोडक्शन मेरा किसी ने नहीं दिया।
क्या हाल है? चले ये हमने दे दिया, शॉर्ट एंड क्रिस्प।
शॉर्ट एंड क्रिस्प। हाँ जी।
सर घोड़ा कहाँ है आपका? सबसे पहले ये बताया, कहाँ हुआ है, कैप पहने हुए हूँ।
हाँ, मैं आज घोड़े पे आया नहीं, मैं आज गधे पे आया हूँ।
<laughs>
आप ये नहीं पूछेगा कहाँ है।
गधा कहाँ है?
<laughs> ये नहीं पूछना हमने।
चले हम नहीं पूछते, जितनी महंगाई हो गई है और पेट्रोल के रेट इतने ऊपर चले हैं तो लोग अपने प्राइवेट खच्चर और गधे ही निकालेंगे अब, जिस तरीके से हो रहा है मामला।
<laughs> हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल ऐसा ही है।
क्या ख्याल है
आपको क्या लगता है वैसे ये जो हालात हो गए हैं इसका जिम्मेदार कौन है? इससे पहले कि आप मुझसे पूछें, आपको पूरी दुनिया देखती है।
यार? हालात का जिम्मेदार जाहिर है कुछ शहर के लोग भी जालिम से, कुछ साकू मरन का शौक भी सी, वही है बात।
वाह वाह वाह,
लेकिन हालात तो अभी पाकिस्तान के ख़राब है। मैं एक जुमला हमेशा बोलता हूँ यासिर भाई कि उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें पाकिस्तान की ज़रूरत थी, आज पाकिस्तान को हमारी ज़रूरत है।
क्या बात है।
आज पाकिस्तान, मैं अजीब सा वर्ड है, वेंटिलेटर में बोलूँ तो सही होगा, वो निकाला जा सकता है, मेहनत है, इसमें पूरी कौम को कंट्रीब्यूशन करनी पड़ेगी अपने अपने हिस्से की,
हम्म, बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, कौम तो हमेशा से कंट्रीब्यूट करती आ रही है। मैंने तो हर सैलाब में, हर ज़लज़ले में, हर ऐसी आफत में आप हमने यही सुना है कि कौम को आगे बढ़ना होगा।
अपने हिस्से की कर रही है। हम्म
तो जो लोग कहते हैं कौम को आगे बढ़ना होगा वो कब आगे बढ़ेंगे, मेरा तो ये सवाल है।
हम्म हम्म लेकिन बहैसियत कौम हमें भी डे बाय डे अपने आप को इम्प्रूव करना पड़ेगा, क्योंकि ट्रैफिक की वायलेशन, हम लॉ एंड ऑर्डर, ये सारी चीज़ें एक कौम ही कर रही है ना नीचे,
बिल्कुल करना पड़ेगा उसके लिए। बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन उसके लिए देखें ना, यही लोग दुबई जाके कैसे ठीक हो जाते हैं। क्यों?
ठीक हो जाते हैं। डंडा
क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर होता है। तो हमें लॉ एंड ऑर्डर को ठीक करना पड़ेगा और कौम को एजुकेशन देनी पड़ेगी।
डंडा भी होना चाहिए,
ये खुद से कैसे ठीक करेंगे यार।
बिल्कुल ऐसे ही।
आप माशाल्लाह फील्ड में आए as a comedian, as a actor, as a dancer. आप डांस भी कर रहे होते हैं अक्सर, हमारे पास वीडियोस आती है। अभी आप नाच रहे थे वाइट कुर्ता पहन के शादियों पे, फी सबीलिल्लाह नाच रहे थे, फिर आप थके, किसी ने सत्तू पिलाया, फिर आप नाचे।
शादियों पे भी से भी <laughs> नहीं नहीं, सत्तू के बाद मैं बच रुक गया था, ठंडा हो गया था।
<laughs> अच्छा, सत्तू के बाद रुक गए थे, लेकिन अच्छा लग रहा था, आप इंजॉय कर रहे थे।
Thank you.
तो क्या एक्सपीरियंस, कैसे आए फील्ड में, किसने कौन लाया, शौक था या हादसाती तौर पे आए?
था कोई, मैं मुझे तो बंदा भी याद नहीं है अब, इतनी पुरानी बात हो गई, लेकिन आ, मुझे हो गए आ, मैं सोलह साल का था जब से थिएटर कर रहा हूँ।
कितना टाइम हो गया?
तो थिएटर तो मैं तब से कर रहा हूँ। थिएटर मैंने ज़्यादा काम थिएटर में ही किया, टीवी फिल्म में इतना काम नहीं है मेरा। चार सीरियल्स हैं और पांच फिल्म्स हैं, टोटल इतना ही काम है। थिएटर मैंने बहुत साल किया लगातार, और एक साल में हम तीन तीन चार चार प्लेस करते थे जो काफ़ी काफ़ी लंबा टाइम चलते भी थे, स्ट्रेट लॉन्ग रन होते थे।
हम्म,
तो वो मैंने ज़्यादा काम किया। बाकी हादसाती तौर पर तो नहीं, शौक़ था इसलिए आए, और बस लक अच्छी थी कि लोगों ने पसंद कर लिया, आपने पसंद कर लिया, शो पे बुला लिया आपने।
बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। आप जिस तरीके से आपने कल्ट कॉमेडी की है फिल्म्स में, वो अप्रिशिएट होने वाली चीज़ है और करनी चाहिए, और आवाम ने किया भी है। आपको कॉमेडियन के रूप में ज़्यादा पसंद किया, लगता है आपको ये बात है,
मैं करना भी हमेशा कॉमेडी ही चाहता हूँ, क्योंकि सबसे मुश्किल काम भी कॉमेडी है।
है ना?
थिएटर पे भी ज़्यादा हमने कॉमेडी ही कैरेक्टर्स किए हैं। मैंने अनवर मकसूद साहब के लिखे हुए बहुत सारे कैरेक्टर्स किए हैं, वो सब कॉमेडी थे। अब अच्छी बात ये थी कि वो लिखते बहुत अच्छा है, अब टीवी पे उतनी अच्छी कॉमेडी लिखी नहीं जा रही, तो इसलिए टीवी पे मैंने कॉमेडी करनी बंद कर दी है। फिल्म में फिर भी थोड़ी बेहतर है, तो इसलिए मैं फिल्म में कर लेता हूँ। लेकिन अब मुझे विलन बना दिया इन लोगों ने।
क्या क्या अच्छा, विलन भी बने आप?
हाँ जी, विलन मैं बनाऊँ तो विलन अब मुझे ज़्यादा कैरेक्टर्स
अपनी चाह से बने या पेमेंट से बने आप विलन?
नहीं, अच्छे कैरेक्टर की वजह से बनाऊँ, पेमेंट की वजह से तो मैं नहीं नहीं बिल्कुल नहीं।
पेमेंट प्रायोरिटी नहीं है,
पेमेंट तो ऑटोमेटिकली आ ही जाती है।
आई जाती है।
हाँ, कैरेक्टर अच्छा होना चाहिए, कोई आ, कह करने को कोई काम होना है।
कैरेक्टर को आप पहले प्रायोरिटी देते हैं कि यार कैरेक्टर क्या है।
हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट।
क्या क्या मुश्किलात आई यार? देखिए लड़कियों के बारे में तो है, बहुत सी चीज़ें हैं, मुश्किलात आती हैं, ऑब्स्टिकल्स हैं। आप बताएं बहैसियत एक्टर मेल, क्या क्या मुश्किलात आई आपको फील्ड में? क्या कोई था, कोई ग्रुप बंदी, कोई ऐसी लॉबी सिस्टम, ऐसी चीज़ें थी या नहीं?
यार नादिर आ, मुझे नहीं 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 ये सारा कुछ <clears throat> सॉरी ये सारा कुछ ना एग्जिस्ट करता है और सबको पता है। इस मुल्क में आप कुछ भी करने जाएंगे आपको मुश्किलात आएंगी, क्योंकि सिस्टम नहीं बना हुआ। यहाँ पे मीडिया में भी कोई सिस्टम नहीं बना हुआ है, कोई हमारे कोई गिल्ड नहीं बनी हुई, कोई आ, ऐसी प्रोड्यूसर्स की या एक्टर्स की या सपोर्टिंग कास्ट की या डीओपीज़ की कोई ऐसी तंजीमें नहीं है, कोई ऐसी आ, उन, उनके कोई ऐसे ग्रुप्स नहीं है जहाँ पे उनके यूनियन नहीं है कि राइट्स राइट्स को बिल्कुल प्रोटेक्ट किया जाए।
यूनियन नहीं है, कोई किसी के पैसे खा जाता है कोई। हाँ,
तो जहाँ ऐसा कुछ नहीं होता, इंडस्ट्री नहीं होती, तो वो वहाँ मुश्किलात आती हैं। तो मेरे साथ भी वही मुश्किलात आई जो सबके साथ आई हैं। मेरे साथ कुछ ऐसा नया नहीं हुआ कि मैं उसको बताऊँ कि यार मेरे साथ ये मुश्किलात आई हैं। तो सब कुछ पॉजिटिवली हुआ है तभी आज यहाँ बैठे हुए हैं।
वो, वो जो छोटी मोटी मुश्किलात आई हैं उनको मेरे ख्याल में तो दरगुजर कर देना चाहिए। इस तरह के मुल्क में जैसे आपने बताया अभी स्टार्ट में कि वेंटिलेटर पे है, उसमें अगर मेरे साथ यहाँ तक पहुँचने में कोई मुश्किल आ भी गई तो कौन सी बड़ी बात होगी।
कौन सी बड़ी बात।
हाँ।
अच्छा, आपने इकरा अजीज़ को प्रपोज किया अवार्ड शो में पूरे पाकिस्तान के सामने और सबने देखा, आपने उनको शादी के लिए प्रपोज किया, आपकी शादी हो गई माशाल्लाह, आपका एक बेटा है।
हम्म। माशाल्लाह।
सवाल ये है कि आपको ये चीज़ लगता है कि इकरा ज़्यादा फेमस है आपसे?
मुझे क्या लगता है, पूरी दुनिया को लगता है, ये फैक्ट है।
है, आप ये मानते हैं?
हाँ हाँ, हंड्रेड परसेंट।
और अब बाज़ औक़ात आप बैठे हुए होते हैं और इकरा जारी होती है काम पे और आप देख रहे होते हैं, ऐसा है?
नहीं, काम हम दोनों आ, नहीं नहीं, अब तो हम दोनों ही कम करते हैं।
ज़्यादा कर रहे हैं,
पहले इकरा बहुत ज़्यादा काम करती थी, इकरा ने बहुत ज़्यादा ड्रामास किए हैं, लाइक पंद्रह से ऊपर ड्रामे किए हुए हैं, मैंने चार किए हुए हैं।
टोटल।
हाँ जी, मतलब उसने सात आठ साल में इतने ड्रामे किए हैं, मैंने शायद चौदह साल में चार ड्रामे किए हैं।
सही है, सही है।
तो हमने उस तरह से मैंने बहुत कम काम किया। तो मुझसे शादी के बाद उसने भी बहुत कम काम किया, उसे भी ये चीज़ समझ आ गई है कि
अब बच्चे के बाद क्या थोड़ा सा स्पेस आ गया है काम के हिसाब से, थोड़ा सा रोक दिया है?
नहीं, बेबी के बाद तो उसने दो साल बाद अब ड्रामा साइन किया जो मेरे साथ उसने किया था, एक थी लैला जो मैंने डायरेक्ट किया था, तो वो दो साल बाद उसने ड्रामा किया।
हाँ।
तो वो तो ऑब्वियस एक रीज़न थी कि बेबी हुआ है तो उसको इस वजह से उसने ब्रेक लिया, मगर अब वो कंटिन्यूसली काम कर रही है, पर बहुत ज़्यादा नहीं कर रही है, वो बहुत चूज़ी हो गई है, क्योंकि उसे भी समझ आ गया कि इतना ज़्यादा काम करके भी कोई वो नहीं है फ़ायदा। एक चीज़ करें, बड़ी चीज़ करें, वो ज़्यादा अच्छा रहता है, आपका इम्पैक्टफुल होती है वो चीज़।
अच्छा, एक मैं अभी देख रहा था दानिश तैमूर गालिबन बोल रहे थे कि मैं अपनी बेगम आयज़ा के पैसों को हाथ भी नहीं लगाता।
हम्म।
अगर यही सवाल आप पे थ्रो करूं मैं, क्योंकि इकरा भी माशाल्लाह सेल्फ मेड वुमन है।
हम्म। नहीं तो मैं कहूँगा वो मुझे हाथ लगाने नहीं देती।
हैं?
<laughs>
अच्छा, इकरा अजीज अपने पैसों पे आपको हाथ नहीं लगाने देगी।
भाई भाई वो एक लड़कियों ने कहीं से सुना हुआ है, मुझे पता नहीं है इसकी सोर्स क्या है, कि जो what is my money, my money is my money, your money is also my money, कि मतलब जो मेरे पैसे हैं वो तो मेरे हैं, लेकिन जो तुम्हारे हैं वो भी मेरे हैं।
<laughs> हाँ सही, सही है।
तो हम इस इस फॉर्मूले के तहत चल रहे हैं।
अच्छा,
हाँ, तो वो ये सच बात है कि इकरा अपने पैसे सेव करती है और नहीं, मैं यूज़ नहीं करता।
तो वो आप यूज़ नहीं करते? बिल्कुल भी नहीं।
नहीं
कभी ऐसा हुआ है यार दस लाख रुपए दे दो जरा काम है, ज़रूरत है, हैं?
नहीं नहीं नहीं, ऐसा हो सकता है, हाँ, ज़रूरी नहीं है कि मैं कहूँ ज़िंदगी में कभी ऐसा नहीं होगा, कोई वक्त का पता नहीं होता, लेकिन नहीं नहीं नहीं, मेरी वाइफ एक वर्किंग वुमन है और उसको बिल्कुल भी अ, उससे मुझे मेरे ख्याल में आज की औरत को जो मर्द से चाहिए ना, उस मर्द को उसे वही देना चाहिए।
हो सकता है। आप अभी भी पॉकेट मनी इकरा को देते हैं जैसे मैं अपनी वाइफ को देता हूँ, तो वो नहीं देते आप? वो मैंने जी
उसे अ, एक सपोर्ट चाहिए अ, उसे एक मेंटल सपोर्ट चाहिए होगी, उसे पैसों की सपोर्ट अब औरत को नहीं चाहिए आपसे।
नहीं चाहिए, पक्की बात है यार, हमारी वाली तो खाली कर देती है आखिर में भाई।
हाँ हाँ नहीं नहीं नहीं, मेरी बीवी मेरी बीवी
पैसों की देखिए, पैसा फकीर से लेके बादशाह सबकी ज़रूरत है।
हाँ हाँ बिल्कुल।
बात यह आज के दौर में माँ भी उस बच्चे को ज़्यादा प्यार करती है जो पैसा लाता है।
भाई मैं अगर उसको ख़ुद से ही कोई महंगा बैग दे दूँ या कोई ज्वेलरी आइटम दे दूँ तो दे दूँ, वो कभी मुझसे नहीं मांगती। और ना वो आ, उसने मुझे एक अंगूठी लेके दी है, वो अभी मैं पहन के नहीं आया।
उन्होंने दिया, वो डायमंड डायमंड की है क्या?
नहीं नहीं नहीं, सोने की है, मैंने उसको डायमंड की लेके दिया।
अच्छा अच्छा अच्छा, वाह,
हाँ बाकी बैग्स हमने एक्सचेंज किए हैं कुछ और छोटी मोटी चीज़ें, गिफ्ट्स तो हम एक दूसरे को देते हैं। बहरहाल पैसों की जहाँ तक बात है, ये बहुत सारे लोग जानना भी चाहते हैं शोबिज़ के लोगों के बारे में कि यार कौन ज़्यादा दिखता है, कौन ज़्यादा पैसे कमाता होगा।
कमाता है,
कुछ लोगों को मेरे बारे में वो मिसकंसेप्शन भी है कि मैं कम पैसे कमाता हूँ। ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर मार्केट में आप पूछें तो मैं बहुत ज़्यादा पैसे चार्ज करता हूँ, मतलब क्योंकि मैं काम बहुत कम करता हूँ तो मैं
बिल्कुल होगा। लेकिन नहीं, एज कंपेयर टू, देखिए एज कंपेयर टू लोग आपको कंपेयर कर रहे हैं इकरा से,
नहीं नहीं, इकरा मुझसे डेफिनेटली बहुत ज़्यादा पैसे चार्ज करती है।
तो वो बिल गेट्स हुई और आप हुए मियाँ मंशा।
हाँ नहीं नहीं, मियाँ मंशा भी बहुत ऊपर बता दिया आपने।
अच्छा, आप और नीचे ले आते, मलिक रियाज।
नहीं, लेकिन अब हम इतना कम काम करते हैं, हम दोनों ना अपनी नीड के हिसाब से काम करते हैं, हमें कोई लालच नहीं है किसी पैसे और चीज़ों की।
ठीक, नहीं नहीं, ये तो हकीकत बात है क्योंकि यूट्यूब चैनल आप लोगों का माशाल्लाह उड़ रहा था और आप लोगों ने यूट्यूब पे अपलोडिंग करना छोड़ दी, और सिर्फ मैं समझता हूँ अगर आप यूट्यूब पे ही कंसिस्टेंट हो जाए तो पचास साठ लाख रुपए तो आप यूँ आराम से बना।
हाँ पर उसमें हाँ जी, हमें ना घूमने फिरने और इन चीज़ों का बड़ा शौक है, हम इसमें ज़्यादा लगे रहते हैं और उसके बाद जब हमें एहसास होता है कि नहीं अब हमें कोई प्रोजेक्ट करना चाहिए तो फिर हम कोई प्रोजेक्ट करते हैं।
अच्छा, यूट्यूब अर्निंग्स की बात हो रही है, आजकल ड्रामास जो जितने भी हैं उनकी रेटिंग यूट्यूब व्यूवरशिप से, यूट्यूब ट्रेंडिंग से तय होती है कि भाई ट्रेंड कर रहा है, दस मिलियन व्यूज़, बीस मिलियन व्यूज़ है इस एपिसोड के।
हम्म।
आपने भी बहुत सारे ड्रामास किए, पाकिस्तान का कौन सा ड्रामा है जिसने यूट्यूब पे सबसे ज़्यादा अर्न किया और कितना किया?
आई थिंक खुदा और मोहब्बत ने किया इकरा के ड्रामे ने।
खुदा और मोहब्बत ने
हाँ आई थिंक मुझे
कितना कितना बना है?
जो मैंने सुना मार्केट में वो शायद बीस बीस करोड़ था।
बीस करोड़ सिर्फ यूट्यूब से रेवेन्यू जनरेट किया।
हाँ जी, अब ये सुनी सुनाई बातें हैं, इसमें कितना ऑथेंटिसिटी क्या है ये नहीं पता।
नहीं, आप तो देखें, आप तो वो है ना, बिल्कुल ऑथेंटिक बंदे।
इसके लिए आपको अब्दुल्ला कादवानी साहब को फ़ोन करना पड़ेगा या अस, असद कुरैशी साहब को फ़ोन करना।
लेकिन नहीं, हमें ज़रूरत नहीं है, हमें आप यासिर कादवानी ने जो बता दिया ना, हमारे लिए वही काबिल कबूल है। बीस करोड़ और पॉसिबल है, उसमें कितनी व्यूवरशिप, दस दस पंद्रह पंद्रह मिलियन एक एक एपिसोड पे, बिल्कुल पॉसिबल है यार।
हाँ जी, काफ़ी वो मशहूर है। हाँ फिर ये जो अभी हुमायूं सईद और इनका ड्रामा था आयज़ा ख़ान का और अदनान सिद्दीकी का, उसने भी बहुत मुझे लगा है कि यूट्यूब पे बहुत देखा गया है वो।
हाँ, उर्तुगुल बहुत देखा गया है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि यूट्यूब पे इस टाइम तिजोरियाँ खुली हुई हैं, जो ये बड़े चैनल्स हैं उनकी।
हाँ जी, उर्तुगरुल तो देखा ही है। एक बड़ी तिजोरी तो मेरे सामने बैठी है, खुली है।
कहाँ, किधर किधर हैं?
यही है यही है। तिजोरी खुद ढूंढ रही है तिजोरी।
या याद आ गए।
ये ज़माना आ गया।
कहते ना बड़ा आदमी ना बड़ा बोल बोलता है ना बड़ी बात कहता है। हीरा कब कहता है मेरी कीमत एक करोड़ रुपया है।
<laughs>
नहीं नहीं बात ये भी है पैसा तलाश ही कर रहे हैं स्ट्रगल कर रहे हैं। देखिए पैसा होना ना होना देखिए अगर मेरी वर्थ बीस चालीस पचास करोड़ की है तो किसी अरबपति के सामने मैं कोई वर्थ नहीं रखता।
बिल्कुल ऐसे ही
कोई अरबपति किसी खरबपति के सामने कोई वर्थ नहीं रखता।
बिल्कुल।
तो नंबर्स मैटर नहीं करते आपकी इनर सेटिस्फेक्शन मैटर करती है।
बिल्कुल ऐसे ही
आप जो है वो कहते हैं ना कामयाब ज़िंदगी गुजारने के दो असूल हैं जो पसंद है उसे हासिल करो या जो हासिल है उसे पसंद करो।
हम्म। वाह वाह
तो हासिल को हमने पसंद कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह।
माशाअल्लाह।
तो अल्लाह का करम है जो भी है अल्हम्दुलिल्लाह।
हम
लेकिन सर ये बात आप बोल रहे हैं आप खुद माशाअल्लाह नोट बनाने की फैक्ट्री मशीन आपके घर पे।
के? और नहीं नहीं बिल्कुल ऐसा नहीं है। आ, मैं और मेरी बीवी दोनों इतने पैसे नहीं कमाते जितना लोगों को लगता है कि हम कमाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
कसम से ऐसा ही है। हम इतना काम ही नहीं करते। मैं बता रहा हूँ दो साल बाद उसने एक ड्रामा किया है और दो साल में मैंने शायद दो ड्रामे किए होंगे।
सही है। पैसा आप लोगों की प्रायोरिटी नहीं है लेकिन आप कमा सकते हैं।
नहीं हाँ जी बस जित जितनी ज़रूरत है उतना बहुत है।
आप लोगों की प्रायोरिटी नहीं है आपके भाई हमने कैलकुलेटर बनना है हमने बस रोज़ाना
देखिए ज़िंदगी जो है ना अगर पैसे कमाते हुए गुजर जाएगी तो फिर आ, नहीं खर्च कब करेंगे?
खर्च कब करेंगे?
ये भी मेरा सवाल है।
बहुत बहुत लोग हैं यासिर भाई जो सिर्फ पैसा कमा रहे हैं और अचानक मुंह से झाग आया और मर गए।
हाँ जो बिल्कुल
अबे पैसे के क्या हुआ, पराए पुत्र खा रहा है।
सोचें। बिल्कुल ऐसे ही
अरे ये क्या कर रहे हो भाई, जिंदगी को गुजारो नहीं जियो, क्या पता कल हो ना हो, जियो, है ना।
बिल्कुल ऐसे ही बिल्कुल ऐसा ही है ये।
<laughs> तो मैं ये समझता हूँ कि ज़िंदगी को जिएं और हर रोज़ाना अपने आप को एक दिन कमाएं एक दिन उड़ाएं।
हम्म। उड़ाएं।
मेरा मानना ये है।
बिल्कुल ऐसा ही है। यही मेरा तो शादी से पहले भी ये फार्मूला था कि मैं जो प्रोजेक्ट करता था फिर उसके पैसों से मैं बाहर चला जाता था घूम फिर के वापस आता था फिर एक प्रोजेक्ट करता था।
ट्रैवलिंग का शौक है आपका?
बहुत ज़्यादा।
व्लॉग देखा था डिज्नीलैंड का मैंने, गालिबन पेरिस का,
नहीं नहीं हम वहाँ थे यूएस में।
यूएस में। बहुत अच्छा।
अच्छा लगा आपको?
हाँ, कि मैं डिज्नीलैंड मेरा पेरिस वाले में जाना हुआ था तो वो मुझे अपनी यादें, मुझे लगा ये पेरिस में ही है शायद, तो आप यूएस, बहुत अच्छा।
हम्म। अच्छा। हाँ नहीं नहीं अमेरिका में Thank you.
तो ट्रैवलिंग का शौक है आपको?
ट्रैवलिंग का बहुत शौक है जी मुझे बहुत साल से मैं बल्कि कल मैं फरीहा अल्ताफ़ के उस पर गया था पॉडकास्ट वो आया है तो उसमें मैं बता रहा था कि जब मुझे पहली दफ़ा लक्स के लिए कॉल आई मैं थिएटर करता था तो थिएटर में फरीहा अल्ताफ़ ने मुझे देखा और मुझे कॉल की कि भाई आपसे लक्स स्टाइल अवार्ड्स होस्ट करवाने।
हम्म,
तो मैंने उनसे कहा कि मुझे माफ़ कर दें मुझे बहुत शौक़ है कि मैं अवार्ड शो होस्ट करूँ मैं देखता आ रहा हूँ कब से। तो मुझे बट मेरा ना इंग्लैंड का वीज़ा लगा है पहली दफ़ा और मैंने पैसे जमा किए वहाँ जाने के लिए मैंने बारह लाख रुपए जमा किए थे। तो मैंने कहा यार मैं पहले वहाँ जाना चाहता हूँ फिर अगले साल अगर आपका दिल हुआ तो मुझे बुला लीजिएगा। तो मैं वहाँ चला गया मैंने नहीं किया लक्स स्टाइल अवार्ड होस्ट नहीं किया।
वाह।
और फिर अगले साल उन्होंने मुझे दोबारा बुलाया तो मैंने होस्ट किया था।
अच्छा, अवार्ड शो भी बात हो रही है, अवार्ड शो स्क्रिप्टेड होते हैं?
मतलब जो हम बोल रहे होते हैं।
नहीं, जो अवार्ड्स होते हैं फैब्रिकेटेड या प्लांटेड कि यार इसी को देना है, वो मौजूद नहीं है, क्यों नहीं आया, अब इसको नहीं देंगे, डिज़र्व ऐस, ऐसा होता है, फैब्रिकेटेड होते हैं।
हाँ हाँ ऑब्वियसली, हाँ हाँ क्या होता भाई, कौन सा अवार्ड है जो ऐसा नहीं होता? आपके ख्याल में अवार्ड बिल्कुल ऐसे ही है।
ऑस्कर भी ऐसा ही है, नहीं करे यार टाइटैनिक को,
देखें लॉबीज़ होती हैं, लॉबीज़ होती हैं, वो आप कई फिल्म्स और कई चीज़ें ऐसी होती हैं जिसको अगर आप अवार्ड ना दें तो लोग आपको मारेंगे, क्योंकि तो उनको भी देना पड़ता है, बाकी कुछ लोगों को खुश भी करना पड़ता है।
बिल्कुल सही है, हम्म,
तो ये दोनों चीज़ें होती हैं। अवार्ड्स को इसीलिए कभी ज़िंदगी में इतना सीरियस नहीं लिया मैंने, और ना मेरी बीवी लेती है सीरियसली।
सही।
तो बस जो मिल गए हैं वो हमने रख लिए हैं।
असल अवार्ड तो आवाम की अप्रिसिएशन है यार।
हाँ जी बिल्कुल
मैं समझता हूँ आर्टिस्ट की असल दौलत यही है कि अप्रिसिएशन उसे मिल रही है।
बिल्कुल। अब आपको कितने अवार्ड मिले हैं?
बाहर दो चार ही मिल रहे हैं, लेकिन बात यही है कि बाहर अल्हम्दुलिल्लाह
ठीक है, पर आपकी जो आपका जो फेम है और जो आपको प्यार लोग देते हैं वो उन अवार्ड से बहुत ज़्यादा है जो बाकी लोगों को मिले हुए हैं।
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, यही बात है, यही बात है। और इज़्ज़त से अल्हम्दुलिल्लाह, कोई एक गाली ना, आप यकीन करें यासिर भाई, मैं अपनी फैमिली से अक्सर पूछता हूँ, बड़े भाई से, वालिद साहब से, वाइफ से, कि यार तुम बाहर ओन करते हो मुझे।
बिल्कुल ऐसा, बिल्कुल ऐसा। हम्म
एक एक होता है ना कि यार ये मेरा भाई है, वो बोले ये मेरा हस्बैंड है, ये मेरा बेटा है, आप कर रहे हैं तो लोग क्या कहते हैं, तो वो लोग तारीफ, तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह सेटिस्फाई हो गया कि यार अल्लाह तेरा करम है, ये इज़्ज़त बरकरार रख रहे हैं, मतलब बढ़े ना तो घटे ना, कम अज़ कम बात ये है।
हम्म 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 बिल्कुल ऐसा, बिल्कुल ऐसा।
अच्छा, इकरा अजीज़ हमारी बहन है, आपकी बीवी है, भाभी हैं, माशाल्लाह आपकी शादी हो गई, आपका एक बच्चा है, अल्लाह ताला आपको खुश व खुर्रम रखे। लेकिन कोई ऐसी शादी से पहले सेटिंग या कोई ऐसी एक्ट्रेस जो पसंद होती हो, लाइन हो, वहाँ से भी आ रही हो और आप का गेम चल रहा हो गई, मतलब एक कढ़ाई में दूसरी कढ़ाई में भी पकौड़े तल ले आप, कौन सा है बताए?
नहीं नहीं नहीं, कभी ऐसा नहीं किया मैंने ज़िंदगी में।
हैं, कोई अफेयर नहीं रहा,
हाँ मैंने फील्ड फील्ड में तो मेरा कोई कोई अफेयर भी नहीं।
फील्ड में नहीं रहा, फील्ड के बाहर रहा, रहा है अफेयर रहा है कभी।
हाँ नहीं, फील्ड के बाहर ज़रूर है, हाँ जी बिल्कुल रहे, लेकिन फील्ड में कभी नहीं रहा, एक भी नहीं रहा।
अच्छा, ये शादी से पहले की बात में तो
हाँ हाँ शादी से पहले मैं कभी भी जहाँ काम किया वहाँ मेरा कोई अफेयर नहीं रहा।
अच्छा
ये शुरू से मुझे समझ थी इस बात की कि वो घूम के कभी कोई चीज़ ना आए दोबारा,
अच्छा, तो फिर कैसे, मतलब इकरा ही क्यों आपने चूज की कि यार ये ही मेरी शादी का लाइफ पार्टनर है?
क्योंकि अब मुझे क्योंकि जब मैंने शादी का जहन बना लिया तब मुझे जो लड़की अच्छी लगी वो इकरा थी। अगर इकरा मेरी शादी का जहन ना बना होता और मुझे डेट ही करना होता और मुझे इकरा मिलती तो मैं इकरा को डेट कर रहा होता, बट मेरा जहन बन चुका था उस वक्त तक शादी का और मुझे इकरा मिली और मुझे अच्छी लगी और मैंने प्रपोज़ किया शादी के लिए।
अच्छा, कोई ऐसा एक्टर, आपने गालिबन आपका एक स्टेटमेंट देखा था, आपने बहुत सारे एक्टर्स के नाम लिए थे जिनके साथ आप काम नहीं करना चाहते, कोई ऐसी बदमज़गी, कोई ऐसा वाक़या जो आवाम के लिए आप शेयर करना चाहें जिस पे आपका बड़ा अजीब सा फड्डा झगड़ा सा हो गया हो, आपने तय किया हो?
अभी पिछले दिनों मैंने कहा था ना कि मैं एहसन खान के साथ नहीं काम करना चाहता।
नहीं करना चाहते काम, ठीक है।
एहसन खान मुझे मिले उस शो रिकॉर्डिंग से दो दिन पहले, तो उन्होंने मुझे कहा कि यार वो हमारी एक पुरानी कंट्रोवर्सी चल रही है, वही बार बार लोग मुझसे पूछते हैं, तो यार कुछ नया कब आ रहा है? मैंने कहा अभी लो।
अब आज आज दे दे, आज दे दे।
आज लेते हैं आपको। तो मैं अंदर गया, उन्होंने मुझे पता था होस्ट पूछेगा कि भाई कौन है जिसके साथ काम नहीं करना। मैंने कहा एहसन खान।
हाँ
तो बस वो अगले दिन मैंने देखा तो वो ट्रिब्यून में लगी हुई थी खबर कि जी वो यासिर हुसैन ने कहा कि एहसन खान के साथ कभी काम नहीं करना।
हाँ हाँ सही।
तो मुझे तो सबके साथ काम करना है, और अब तो मैं डायरेक्टर बन गया हूँ, मुझे वाकई सबके साथ काम करना है।
अच्छा आदमी है सर, अच्छा अच्छा।
हाँ नहीं नहीं, ये सब बड़े अच्छे लोग हैं। मैं मुझे तो मैं बड़ा खुश हूँ कि मुझे सीनियर्स बहुत अच्छे मिले हैं।
मेरा एक्सप्रेशंस का काम है, मुझे पता चल जाता है, ऐसा अच्छा लगता है।
हम्म, हम्म, नहीं नहीं, ये सारे अच्छे लोग हैं।
सही, अच्छा।
अ, मैंने अपने सारे सीनियर्स को अच्छा ही पाया है, और मैंने काम ही इतना कम किया कि मेरे मैंने बहुत सारे लोगों के साथ तो काम ही नहीं किया हुआ, तो मुझे पता भी नहीं कि ऑन सेट ये किस तरह के लोग हैं, कि क्या किस तरह बिहेव करते हैं।
हम्म।
बाकी जैसे ये मुझे मिलते हैं शुरू से वैसे ही मिलते हैं, बहुत अच्छे से मिलते हैं, बहुत प्यार से मिलते हैं।
अच्छा यासिर साहब, कोई ऐसा एक्टर जो आपको लगता हो यार बुरा लगता है यार ये स्क्रीन पे ना पसंद है, या एक्टिंग स्किल्स नहीं है इसके वो वाले जितना हैं, पच्चीस हजार तो एक्टर नहीं है, ये तो पूरा पूरा इंडस्ट्री रगड़े में दे दिया आपने।
ऐसे तो पच्चीस हज़ार हैं। <laughs> तो आपको ही पता है। नहीं, बहुत सारे ऐसे एक्टर्स हैं जिनको अपने ऊपर काम, मैं पता है कि नाम नहीं लेना चाहूँगा इसलिए कि फिर वो कल खबर लगेगी, फिर वो मुझसे पूछेंगे। मैं उनको मशवरा सिर्फ ये देना चाह, बहुत सारे हैं, मैं उनको मशवरा देना चाहूँगा कि एक तो जिस इलाके से आप आए हैं, अगर आपकी एक्टिंग में वो इलाका नज़र आ रहा है ना, तो ये आपका फेलियर है।
कौन है?
एक्टर का कोई इलाका नहीं है।
वाह वाह,
मैं पंजाबी हूँ, अगर आपको लग रहा है कि मैं पंजाबी हूँ तो फिर मैं फेल हूँ एक्टिंग में।
नहीं आप नहीं लग रहे, सही।
अभी तो खैर आम गुफ्तगू हो रही है, ਉਂਝ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਪੂਰੀ ਆਂਦੀ।
अच्छा,
लेकिन अगर मुझे आप ये बताएंगे कि देखते कि यार आपका ताल्लुक पंजाब से है ना, आपका वो मैंने ड्रामा देखा था उसमें आपने, तो बस ख़त्म फिर। और मैंने देखा कि कई पंजाबी एक्सेंट वाले एक्टर्स एक्टिंग किए जा रहे हैं उसी एक्सेंट के अंदर, कई कराची के लोग हैं जो एक्टर्स हैं और वो उसी एक्सेंट के अंदर एक्टिंग किए जा रहे हैं और वो पंजाबी का कैरेक्टर भी नहीं कर सकते, और जब वो करते हैं तो वो अस्सी तुस्सी करके बड़ा बेचारे घुमा फिरा के। तो एक तो इन सारी चीज़ों पे काम करें, क्योंकि हम एक्टर्स हैं, हमें ये सब की ज़रूरत पड़ेगी। हमें तैराकी भी आनी चाहिए, हमें घोड़ा भी चलाना आना चाहिए, हमें बाइक भी चलानी आनी चाहिए, हमें गाड़ी भी चलानी आनी चाहिए, हमें मुख्तलिफ एक्सेंट्स का भी पता होना चाहिए कि हमें कभी कोई कैरेक्टर करना पड़े। कितने अरसे तक आप एक ऑफिस से आने वाले लड़के बने रहेंगे जो एक किसी भी शहर का रहने वाला होगा जिसकी कोई ज़बान नहीं होगी? कब तक ये करेंगे? कभी तो कोई डिफरेंट कैरेक्टर करेंगे आप, कभी तो बलोची बनेंगे, कभी तो कोई सिंधी पठान, कोई अमेरिका से आया हुआ, कोई कोई इस तरह कैरेक्टर मिलेगा।
मेथड एक्टिंग करेंगे,
हाँ बिल्कुल यार, इस पे काम करें। बस यहाँ काम मिल गया तो बस लगे हुए हैं उसके पीछे, रोज़ बस शूट पे पहुँच जाते हैं वो दिहाड़ी लगाने के लिए, और अगले दिन फिर शूट पे पहुँच जाते हैं दिहाड़ी लगाने के लिए।
पैसा प्रायोरिटी है।
कोई ना यहाँ कोई किताब पढ़ता है, ना यहाँ कोई अपने सीनियर्स से मिलता है, उनके साथ बैठता है, ना यहाँ लिटरेचर के फेस्टिवल्स होते हैं, ना उनमें कोई जाता है, ना इन्हें पता है कि किश्वर नाहिद कौन है या बाकी शोरा क्या कर रहे हैं, या आजकल के नए शायर क्या शायरी कर रहे हैं। मतलब शायरी एक पूरी कहानी को कूज़े में बंद करते हैं आप, दो लाइनों में आ जाती है शायरी। मैं तो फ़ैन हूँ शायरों का, कोई बुरा शेर भी कहे तो मुझे अच्छा लगता है, क्योंकि उसने कम से कम दो बंद में तो ले आया वो एक इतनी बड़ी बात का।
तेरे पर्स में पैसे हलाल रखता हूँ, तेरी हर छोटी बड़ी चीज़ का ख्याल रखता हूँ, तू तो करके चली जाती हो बालों में कंघी, एक मैं हूँ संभाल के उस कंघी के भी बाल रखता हूँ।
वाह वाह। हम्म। वाह वाह। ये आप खुद हैं।
<laughs> मैंने कहा जरा छछोरा शेर भी आपको मारा है डब्ल्यू ग्यारह वाला, लेकिन ये मेरा अपना है।
<laughs> देखिए ना, पर देखिए ना, ये इसमें बात है पूरी, एक थॉट है ना, चाहे वो किसी क्लास को आप केटर कर रहे हो, किसी एज ग्रुप को केटर कर रहे हो, आपने कोई बात की है।
हाँ,
तो मैं बता रहा हूँ कि आज के जो मैं देख रहा हूँ लोग, वो ज़्यादा अपने क्राफ्ट में मेहनत नहीं कर रहे कुछ बहुत ज़्यादा। मैं भी अगर अ, सिर्फ डायरेक्ट इसी मीडियम से आया होता तो ऐसे ही होता। लकीली मैं थिएटर से हूँ, वहाँ पे हमने बहुत ज़्यादा रिहर्सल्स, चीज़ें, फिर कैरेक्टर्स इस तरह के मिले।
आप थिएटर ज़्यादा एंजॉय करते हैं मुझे लग रहा है आप।
थिएटर अब हो नहीं रहा ऑब्वियसली, थिएटर का आर्टिस्ट कहीं और एंजॉय नहीं कर सकता।
हाँ ये है, ये मैंने सुना।
मैक्सिमम फिल्म उसे पसंद आती है, टीवी तो बिल्कुल नहीं।
अच्छा, आप और इकरा दोनों एक ही वक्त में बिजी हो तो बच्चे को कौन संभालता है?
हम्म। <clears throat> ये अच्छा सवाल है आपका। हाँ, एक तो हम कोशिश करते हैं कि हम दोनों एक वक्त में बिजी ना हो।
इफ होगा।
तो इकरा की अम्मी हमारे साथ रहती हैं, मेरी एक बहन हमारे साथ रहती हैं, और एक कबीर की नैनी है।
सही है, ओके,
तो ये तीनों ख़वातीन जो हैं ये मिल के उसको संभालती हैं, तो हमें बिल्कुल कोई टेंशन नहीं होती।
सही है, हाँ ठीक है, ये सही है, ये
जैसे अभी मैं यहाँ आया हूँ, इकरा शूट पे गई हुई है, तो वो हाँ दोनों निकले हुए हैं, तो वो बच्चा घर पे है उनके साथ, और वो हमसे ज़्यादा उनसे अटैच्ड है।
दोनों निकले में। हम्म,
बट हम कहते हैं ये हमसे ज़्यादा उनसे अटैच है, मगर वो ज़ाहिर है वो हमारा बच्चा है, हम जैसे सोता वो हमारे साथ है, और आ, हम कभी रात को देर से आए तो वो आ, सो रहा होता है, और उसे जब सुबह वो उठता है तो वो हमें ढूंढता है।
माशाल्लाह। क्या इरादा है बच्चे को? कुछ थोड़ा सोचा तो होगा, बच्चा पैदा होता है कि यार इसके लिए मैं ये चाहता हूँ ये बने, क्या है एक्टर, क्या है इरादा?
फ्रैंकली जो मैं चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि वो पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल लेकर आए किसी भी चीज़ में।
सही
ये मेरा खुद का है कि वो किसी ऐसी स्पोर्ट में जाए जो ज़रूरी नहीं है क्रिकेट हो, वो ऐसी कोई स्पोर्ट हो जो जो ओलंपिक्स में जाती हो या आ, किसी और गेम्स में जाती हो, मगर वहाँ से वो कोई गोल्ड वोल्ड लेकर आए और आ, मुल्क का नाम रोशन करे या कहीं तारीख में उसका नाम लिखा जाए, इस तरह की किसी स्पोर्ट में ज़रूर जाए। ये मेरा दिल है, मेरे दिल के अंदर एक ख्वाहिश है। मैं बच्चे पे कभी ये थोपूंगा नहीं कि तुमने ये करना है।
नहीं, अच्छी बात है। नहीं नहीं, ये बच्चा बड़े होकर पॉडकास्ट भी देखेगा और वो देखेगा मेरे अब्बा ने क्या ख्वाहिश की थी।
वो वो हाँ हाँ, वो जो बनना चाहे वो बने। मैं मेरा कोई, क्योंकि मेरे माँ बाप ने मुझे नहीं रोका कुछ भी बनने से, उन्होंने मेरी हर चीज़ को सपोर्ट किया, तो मैं अपने बच्चे को क्यों रोकूंगा?
नहीं माशाल्लाह माशाल्लाह, अच्छी अच्छी सोच है, अच्छी ख्वाहिश है, अच्छी सोच है।
कभी भी नहीं। और किसी माँ बाप को नहीं रोकना चाहिए, को भी नहीं रोकना
अल्लाह ताला ऐसा कर दे जो आप सोच रहे हैं।
अल्लाह करे,
पाकिस्तान के लिए आपने आपने उसकी ज़ात के लिए नहीं बोला, आपने पाकिस्तान के लिए बोला, ये बड़ी बात है।
बिल्कुल। वो आप कह रहे थे ना कि हमें भी कुछ करना है, तो हम ये कर सकते हैं, मुल्क की सॉफ्टवेयर इमेज पे ऐसे काम हो सकता है, वरना तो शर्मिंदगी के लिए तो हमारे पॉलिटिशियंस काफ़ी हैं।
अच्छा, बॉलीवुड से ऑफर हुई हो कभी?
मैं बॉलीवुड जाके एक मूवी करके आया हूँ, तेरह तेरह दिन की शूट की है मैंने मुंबई में।
हाँ?
वो हुई नहीं जी, रिलीज़ नहीं हुई वो।
कौन सी है?
आ, उसका नाम था लंदन के बंधन।
लंदन के बंधन।
हाँ, लेकिन वो रिलीज़ नहीं हुई।
अच्छा तो समी, अच्छा वो पाकिस्तानी पाकिस्तानी एक्टर, सही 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 सही।
मैं और समी खान थे उसमें। जी जी समी खान, हाँ जी, दी समी खान।
जी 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 बिल्कुल समझ गया। और वो अपना इंडिया में कौन थे आपके अगेंस्ट?
इंडिया में जी पूर्वा राणा थी जो फॉर्मर मिस इंडिया थी, बिदिता बाग थी जो अभी नवाजुद्दीन के साथ भी उनकी कोई फिल्म वगैरह आई है, मशहूर हैं वो काफ़ी।
अच्छा अच्छा
तो ये लोग थे, ओमपुरी साहब थे।
अच्छा, उस वक्त ओमपुरी साहब जिंदा थे और तब की बात कर रहे हैं आप।
जी जी बिल्कुल, हाँ जी।
तो बॉलीवुड में कोई ख्वाहिश है इन फ्यूचर के मज़ीद कोई बड़ी कोई हीरोइन कोई ऐसी कोई आपने नज़र में रखी हो कि इसके साथ करना है काम?
यार एक्ट्रेसेस तो बहुत अच्छी अच्छी हैं वहाँ पर।
यह है एक्ट्रेसेस और खूबसूरती में भी
हाँ, और उनका पता है अच्छी एक्ट्रेसेस होने के यहाँ पे भी बहुत अच्छी हैं, इनको चांस ही नहीं है, इन्हें वही कैरेक्टर्स मिले जा रहे हैं। वहाँ उनके लिए कैरेक्टर्स डिज़ाइन किए जाते हैं, लिखे जाते हैं। जैसे आलिया भट्ट, जाह्नवी कपूर, ये बड़ी अच्छी एक्ट्रेसेस हैं। I think Janhvi Kapoor तो आलिया से भी बेहतर एक्ट्रेस है।
और लुक्स में
लुक्स में भी जाह्नवी कपूर बेहतर है आलिया, बिल्कुल।
जानवी खतरनाक वाला आपका एक्सप्रेशन है ये वाला।
आया था ये, इसको कुछ करो यार, एडिटर का है।
हाँ आ गया, हल्का सा आ गया। जानवी, जानवी, जानवी।
हाँ जी, जाह्नवी कपूर।
अच्छा मुझे ऐसा लगता है जानवी बगैर मेकअप के और कमीज शलवार एक पहना दें आप सादे से, मासी लगती है।
हम्म, आपको पता है बगैर में क्योंकि हम दोनों क्या लगते हैं?
नहीं नहीं हम दोनों तो, मैं तो देखे मैं एक बात कहता हूँ, मर्द की बदसूरती उसकी खाली जेब है।
<laughs> ये भी ठीक है,
मर्द तो, मर्द की क्वालिफिकेशन उसकी गाड़ी है, वो जो आता है और वो सब अच्छा लगता है, वो जो भी हो ना, काला पीला हल्का सा, यहाँ से काला है, यहाँ से यहाँ से थोड़ा सा धूप में हुआ हुआ अच्छा लगता है वो।
बिल्कुल ऐसे ही है,
ये हमारे माशरे का कड़वा सच है भाई, ऐसा है।
बिल्कुल ऐसे ही है, हाँ दुनिया भर में ऐसे
लेकिन जाह्नवी कपूर चले एक हो गई, या आप अपना क्रश भी कह सकते हैं इसे आप।
ही। क्रश तो मेरी उनकी वालदा थी, श्रीदेवी, श्रीदेवी मेरे बहुत, नहीं नहीं बेटी तो मैं कह रहा हूँ बहुत अच्छी एक्ट्रेस है, आप दोबारा रिवाइंड करके देखें।
नहीं करें यार, आप अम्मा और बेटी दोनों पे नजर रख के बैठे हुए। अच्छा अच्छा, अम्मा क्रश थी, अम्मा क्रश थी
<laughs> मैं अपने अल्फाज में बहुत क्लियर हूँ। हाँ जी, वो श्रीदेवी मेरा अल्टीमेट क्रश।
श्रीदेवी। चले वो हो गई, दुनिया से चली गई हैं, लेकिन श्रीदेवी तो बहुत लोगों का क्रश रही है, ऐसी बात नहीं है, और बहुत अच्छा काम किया है उन्होंने।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल ऐसा ही है, बहुत ही अच्छी एक्ट्रेस है,
मिस्टर इंडिया आज तक याद है, बड़ा अच्छा कॉमेडी रोल भी बहुत अच्छी की है।
बिल्कुल
कॉमेडी में श्रीदेवी सबसे अच्छी रही है इंडिया में टाइमिंग।
बहुत अच्छी है, टाइमिंग उनसे अच्छी किसी की नहीं है।
हेमा मालिनी, श्रीदेवी, काजोल ने बहुत अच्छी कॉमेडी की है, वो भी अच्छी।
हाँ, जूही चावला,
जूही चावला, हाँ जूही चावला बहुत अच्छी। तो ये अक्सर बाबरा शरीफ तो ये एकदम कहाँ से पाकिस्तान में और पुराने दौर में आ गए आप, कहाँ से जब मार कॉमेडी बहुत अच्छी की है।
बाबरा शरीफ, नहीं कॉमेडी बहुत अच्छी की है शहनाज शेख ने बहुत अच्छी कॉमेडी की है,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
मेरी बीवी बहुत अच्छी कॉमेडी करती है, सोनिया हुसैन बहुत अच्छी कॉमेडी करती है।
सोनिया हुसैन, सोनिया हुसैन, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। अच्छा अभी ये जावेद अख्तर साहब एक स्टेटमेंट दे के गए
जी बिल्कुल।
उसके बारे में ज़रा लबकुशाई कर दें आप जल्दी से। पाकिस्तान एक यहीं घूम रहे हैं टेररिस्ट और ये है वो है, ये सारी चीज़ें ना,
देखिए मेरा जो इसके बारे में सोचना है मैं वो बता देता हूँ। एक तो मैं आर्टिस्ट के आर्ट को अलग रखता हूँ। जावेद अख्तर साहब ने जो भी कहा है ना, मुझे उनकी लिखी हुई फिल्में अभी भी बुरी नहीं लगती हैं। उनके लिखे हुए गाने, ये कहाँ आ गए हम यूं ही साथ साथ चलते, वो अभी भी मेरे लिए अच्छा ही गाना है क्योंकि वो एक अच्छा शेर है। जहाँ तक बात है जो उन्होंने बात की है, मैं इसे इस तरह देखता हूँ।
वो चवल मारिए, चवल मारिए।
हाँ देखिए बिल्कुल बिल्कुल चवल मारी है, क्योंकि जिस मुल्क में आप बैठे हैं आपको इतना प्यार मिल रहा है, वो वहाँ अगर टेररिस्ट घूम रहे होते तो अब तक तो आप ज़िंदा ना होते। दूसरी बात यह है कि उन्होंने भी ये बहुत मजबूरन कहा है। वो जिस मुल्क में रह रहे हैं वो एक सेक्युलर मुल्क नहीं है, वो एक एक्सट्रीमिस्ट मुल्क है जहाँ पे मुसलमानों के साथ कोई बहुत ज़्यादा अच्छा सलूक नहीं हो रहा है, और वहाँ पे अगर वो ये बात नहीं करेंगे तो आगे उनके बच्चों के लिए बहुत मसाइल होंगे उनकी, क्योंकि अब ज़िंदगी जितनी भी रह गई अल्लाह उन्हें और ज़िंदगी दे, मगर जितनी भी रह गई है उसमें वो जाते जाते ये काम ज़रूर करना चाहते होंगे।
अच्छा, इंडिया
ये मेरा सोचना है, ऐसा हो सकता है मैं गलत हूँ। वो जाते जाते अब वो हीरो बन चुके हैं इंडिया में, ठीक है, तो उनके बच्चों के लिए बहुत आसानियाँ हो जाएंगी आगे।
हीरो बन चुके हैं, बिल्कुल बिल्कुल।
तो इस हिसाब से उन्होंने एक हाँ देखिए वो तो रिलीजन तो सबका अपना अपना है, उस पर तो जाना भी नहीं चाहिए।
एथियस्ट तो वैसे ही है वो, एथियस्ट तो वैसे ही है। हाँ, मतलब एक मुसलमान ही थॉट नहीं रखते वो, एक चीज़ तो ये है, ये तो तयशुदा बात है।
लेकिन हाँ नहीं, मुसलमानी थॉट रखें ना रखें, लेकिन उनको चाहे जो भी हो जाए वो मुसलमान ही कहलाएंगे, क्योंकि पैदा मुसलमान हुए, तो वहाँ पे तो उन्हें मुसलमान ही समझा जाता है, बाकी मज़ाहिब के लोग तो उन्हें मुसलमान ही समझते हैं।
नाम उनका मुसलमान है। आप यकीन करें, मेरे जो पी फोर पकाऊ का एक ग्रुप है, जो प्रैंक्स का एक ग्रुप है, उसमें एक लड़का है जाफ़र, शबाना आज़मी उनकी कौन है, खाला है, फर्स्ट कज़न है उनकी अम्मी की, और वो जावेद अख्तर उनके हुए खालू हुए एक तरह से टेक्निकली।
हम्म। खालू
मैंने उसे गालियां दी हैं, अभी आया था, मैंने कहा तेरे खालू क्या क्या चवल मार के गए, तो वो कह रहा था कि यार हाँ यार अजीब सी बात है।
मगर मुझे पता है एक चीज़ जो अच्छी लगी, सब लोग तालियों पे तनकीद कर रहे हैं कि तालियां क्यों बजाई लोगों ने, लाहौरी थे वो, उस पर पाकिस्तानी कुछ एक्टर्स ने, लोगों ने क्रिटिसिज्म किया कि यार तालियां क्यों बजाई, ये कौन लोग थे, ये लाहौरी थे भाई, ये हमारे मुल्क के वो लोग हैं जिन्होंने, वो अगर गाली भी देते ना, उन्होंने गाली नहीं दी, अगर वो गाली भी देते ना तो भी ये उनको नज़रों पे बिठा के रखते।
लोगों ने।
हम ऐसे मेहमान नवाज लोग हैं।
हम्म
और ये मैसेज जो दुनिया को गया ना, पूरी दुनिया को, इससे बड़ा कोई मैसेज नहीं था, इस ताली से बड़ा कोई मैसेज नहीं था कि वो चाहे जो भी कहते रहें, अगर हमारा कोई स्कॉलर, कोई अदीब, अनवर मकसूद साहब जाके इंडिया में ऐसी बात करके आते ना, ठीक है, और वो छोटी हरकत वो कर सकते थे, हमारे मुल्क ने नहीं की, ये बहुत बड़ी बात है।
स्टेज से उतार देते शायद।
हमें अपने वहाँ बैठे हुए जितने मुअज़्ज़िज़ लोग थे उनको आ, मैं तो thank you कहूँगा कि उन्होंने जो एक आ, सबलिमिनल मैसेज दुनिया भर में पहुंचाया ना कि हम ऐसी कौम हैं।
आपको वो आतिफ असलम की स्टेटमेंट याद है? वो मीडिया पर्सन ने वहाँ पे बदतमीज़ी की थी कि आपको जब गालियाँ पड़ती हैं यहाँ से तो आपको कैसा लगता है?
हम्म।
तो आतिफ ने जवाब दिया था कि वैसे ही लगता है जैसे वहाँ से आपको पड़ती हैं, इस तरीके का।
<laughs>
तो आप यकीन करें उसका कॉन्सर्ट था वो रुकवा दिया और फ़ौरन पाकिस्तान उसे भेजा गया कि यार आप जाएं अभी फ़िलहाल ना बात।
तो मैं यही बता रहा हूँ ना कि हमारे हमारे मुल्क में हमारे मुल्क में अभी भी जो है ना हमारे दिलों में बहुत बहुत कुशादगी है और ये अल्लाह करे ऐसी बनी रहे।
हालांकि उसने जवाब दिया था, उसने कोई वहाँ पे है,
और हमें जावेद अख्तर की किसी चीज़ को इतना डिस्कस भी नहीं करना चाहिए। मैं तो कहता हूँ इसको हमें इग्नोर कर देना चाहिए। हम बहुत बड़े दिल के लोग हैं, हमें इतनी छोटी बातें दिल में नहीं रखनी चाहिए।
सही कह रहे हैं, ये बात सही है, ये बात सही है,
और जो वो कह रहे थे ना हमारे आर्टिस्ट वहाँ गए, क्योंकि वो बहुत बड़े आर्टिस्ट हैं। मैडम नूरजहां, नुसरत फ़तेह अली ख़ान, मेहदी हसन साहब जिनका उन्होंने जिक्र किया, ऐसा एक भी मुझे इंडिया से निकाल के दिखा दें। उसके बदले में उन्होंने लता जी का जिक्र किया, वो भी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, वो भी उतनी बड़ी आर्टिस्ट थी, ठीक है।
बिल्कुल ठीक है।
तो इस लेवल के जब आर्टिस्ट यहाँ से यहाँ से जब यहाँ से आप इस लेवल के ना दस आर्टिस्ट गए हैं, वहाँ से उस लेवल का एक ही था जो नहीं आया।
लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है यासिर भाई कि
तो हमारे पास उस लेवल के आर्टिस्ट बहुत हैं भाई।
नहीं, मुझे ये बात ये बात जावेद साहब की समझ नहीं आ रही कि लता मंगेशकर के पूरे कैरियर में ऐसा पॉसिबल नहीं है कि पाकिस्तान की तरफ से इनविटेशन ना गई हो लता को, कोई इवेंट के इनविटेशन ना गई हो।
नहीं, उन्हें वो बात कोट ही नहीं करनी चाहिए थी।
एक वो बात ऐसी बोल दी कि बुलाया नहीं आपने।
पाकिस्तान में हर घर में हर घर में या हर गाड़ी में लता रफ़ी की कैसेट मिलेगी आपको।
बिल्कुल मिलेगी, बिल्कुल ऐसा ही है, ऐसा ही है।
इतना प्यार है पाकिस्तानियों के में उनके दिलों में उनके लिए। तो ये बात करनी ही नहीं चाहिए थी, थोड़ी गैर ज़रूरी होगी बात। मगर मैंने बताया कि उनकी भी मजबूरी है, वहाँ पे उन्हें रहने के लिए इस तरह की स्टेटमेंट्स देनी बहुत ज़रूरी है।
अगर आप एक्टर नहीं होते तो क्या होते?
मैं डॉक्टर बनना चाहता था जी।
डॉक्टर किसका, जानवरों का किसका?
नहीं सर, आप हर बात खींच के अपनी तरफ ले जाएं।
फिर फिर नहीं यार, यार आप क्यों, आपको फिर मतलब मतलब शेर दिख गया है आपको सामने, शेर बैठा हुआ है।
<laughs> आप अपना इलाज मुफ्त करा लें बस, बाकी चाहे मेरी दुकान बंद हो जाए। हैं? कहाँ है? अब मैं भी तिजोरी की तरह ढूंढूं शेर कहाँ है?
आओ। <laughs> नहीं, किस चीज के डॉक्टर होते चले बताए। अच्छा एक बात बताएं, ये क्या मायूब समझा आपने जानवरों का डॉक्टर, क्या मतलब
वेट, हाँ जी, नहीं नहीं बिल्कुल मायूर हूँ मैं तो जानवरों से बहुत प्यार करता हूँ, मेरे तो पास बहुत जानवर है।
कोई फिर? अच्छा तो जानवर जानवरों के डॉक्टर भी होते हैं,
नहीं, कोई भी डॉक्टर होता, मेरा सिर्फ मकसद ये था इंसानी खिदमत, और वो मुझे सबसे करीबी इसी प्रोफेशन में नज़र आती है।
सही। सॉरी टू से कि बड़े से बड़े मैंने फिरौन के फर्स्ट कज़न भी डॉक्टर देखे।
हम्म। बिल्कुल ऐसे ही। अब तो देखें ना ज़माना जो हो गया,
भाई सीधे मुंह बात नहीं, दो दफ़ा आप ज़रा सा मेडिसिन का पूछ लो यूं देखते हैं बंदा वहीं वहीं हलाक हो जाता, वहीं हलाक हो जाता है यार बंदा, क्या बोले यार।
लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आप आपको तो ऐसे नहीं देखते होंगे। हाँ
हाँ नहीं ऐसे, लेकिन ऐसा है एक्सपीरियंस लोगों का, बड़े ख़तरनाक डॉक्टर हैं, जितना बड़ा डॉक्टर है उतना फिरौन है।
ज़ाहिर है इतना कुछ पढ़ने के बाद थोड़ी फिरौनियत आ जाती है।
आ जाती है, आप सेकंड करेंगे इस बात पे।
हाँ जितना हो, हाँ हाँ, लेकिन फिर भी जान बचाते हैं।
अच्छा, आपके हिसाब से इस वक्त पाकिस्तानी इंडस्ट्री में किस चीज़ की, ड्रामा इंडस्ट्री में किस चीज़ की कमी है?
पैसे की।
पैसे की, फुकदान है।
हाँ, पैसे नहीं है हमारे पास।
लेकिन हाँ, बड़ी हाईली बजटेड ये जो पंद्रह बीस सीरियल चल रहे हैं उसके तो पैसा तो है इसमें।
ये कोई बजट नहीं है। क्या बजट है ये?
अच्छा, ये नहीं है बजट आपके हिसाब से?
क्या हो गया आपको यार, ये बजट है? आप नेटफ्लिक्स पे सीरीज नहीं देख रहे?
ओ, वहाँ से कहाँ, वो तेरी।
वो है बजट। ये क्या बजट है? हमारे पास कमी है पैसों की, हमारे पास कमी है सोच की, हमारे पास कमी है अच्छे स्क्रिप्ट्स की, अच्छे कॉन्सेप्ट्स की, और हमारे पास कमी है उन सब चीज़ों को चलाने वालों के दिमागों की।
हमारी एक एपिसोड
क्योंकि हाँ बताइए, दुनिया में क्या क्या कुछ हो रहा है और हमारा ड्रामा कमरे से बाहर नहीं निकल रहा।
डिफेंस में एक बंगले में बन जाता है हमारा ड्रामा। सही बात है।
तो हमारी कैबिनेट में जो कुछ हो रहा है उसका ड्रामा बनना चाहिए ना।
हम्म,
अभी आपके साथ एक पॉलिटिशियन बैठे हुए थे, उन पे ड्रामा बनना चाहिए, उनकी लाइफ स्ट्रगल, उनकी जर्नी, क्या कर रहे हैं वो आजकल, कैसे कर रहे हैं, इस सब पे ड्रामा बनना चाहिए।
जी बिल्कुल सही है, बड़ा अच्छा होगा।
वाई नॉट?
हम्म
हम एंटरटेनमेंट न्यूज़ चैनल पे ही क्यों देखें? एंटरटेनमेंट चैनल पे क्यों ना न्यूज़ से रिलेटेड कोई एंटरटेनमेंट देखें?
हम्म।
ये थोड़ा सा फ़र्क है।
पहला पहला मुल्क है जिसकी इंटरटेन न्यूज़ जो है प्रॉफिट में, दुनिया की न्यूज़ लॉस में जाती है, वो वहाँ पे ऐड नहीं इतने लगते, इंटरटेनमेंट पे लगते हैं, यहाँ न्यूज़ पे इतना पैसा है।
बिल्कुल। हम्म। हमने बहुत सारी गलत चीज़ों को ना अपना वो बना लिया। जैसे कभी कहते हैं कि पाकिस्तान जो है ना दुनिया का वाहिद मुल्क है जहाँ सबसे ज़्यादा एम्बुलेंसेज हैं। ये कोई अच्छी बात तो नहीं है। हमें इतनी एम्बुलेंसेज की ज़रूरत क्यों पड़ती है? दुनिया में तो इतनी किसी को नहीं है ज़रूरत, हमें क्यों है?
सही।
हम इस बात पे फ़ख्र क्यों कर रहे हैं कि हमारे मुल्क में एम्बुलेंस ज़्यादा है? नहीं, वो मैं उस दिन पिंडी में घूम रहा था तो उसने कहा ये जहाँ से हम गुजर रहे हैं नाला लई है, ये एशिया का सबसे बड़ा नाला है। मैंने कहा वाह यार, ये कौन सा रिकॉर्ड है?
<laughs>
तो ऐसे रिकॉर्ड्स हैं हमारे पास।
यार खुदा की कसम, अब ये अभी बिल्कुल सच्चा वाकया बता रहा हूँ। अभी कज़न आया मेरा बहावलपुर से कराची, मैं घुमा रहा हूँ।
हम्म हम्म।
अब मैं उसको जगह कैसे बता रहा हूँ, मैंने कहा यार ये देख रहे हो कराची स्टॉक है, यहाँ फायरिंग हुई थी अभी, याद है, न्यूज़ सुनी होगी, यहाँ हमला हुआ था आगे, यहाँ बम फटा था, याद है वो? ये चीज़, ये ये बताने की बात है यार, खुदा की कसम, इस चीज़ से हम अट्रैक्शन दिलवा रहे जगह से,
पता है वजह क्या है? ये सारी चीज़ें भी दुनिया भर में होती हैं, हर जगह हुए हैं। अब जावेद अख्तर साहब भी तो अपने हमले का ये जिक्र करके गए ना, तो ये हर जगह होती हैं, मगर उसके साथ साथ वहाँ एंटरटेनिंग इतनी चीज़ें हो रही होती हैं कि आप वो भूल जाते हैं।
हमले का जिक्र कर रहे हैं। हम्म,
हमारे यहाँ वो कुछ नहीं हो रहा। हमारे यहाँ ऐसा कुछ, मतलब आप अगर तेज़ गाड़ी चलाना चाहते हैं कहीं तो हमारे पास ट्रैक ही नहीं है।
नहीं
आप कहीं बाइक रेसिंग करना चाहते हैं, हमारे पास ट्रैक्स नहीं है।
मोटरवे की हद तक तो खैर पाकिस्तान के अच्छे नहीं, कराची नहीं, ये हैदराबाद टू सक्खर, हाँ हैदराबाद टू सक्खर ऑपरेशनल होने वाला है।
कहाँ मोटरवे? आप कराची से निकले ना, कहाँ है मोटरवे? इतना बड़ा शहर है, अभी तक कनेक्टेड ही नहीं है वो लाहौर से। तो ये ये
लेकिन नहीं यासिर भाई जो, हाँ
मतलब मेरा अगर दिल है कि मैं बाय रोड जाऊं इस्लामाबाद, मेरे पास गाड़ी भी है, मगर मैं नहीं जा सकता क्योंकि रोड नहीं है।
ठीक है ये, लेकिन ये जो सखर टू पेशावर है वो तो खैर आउट क्लास है, लेकिन ये हैदराबाद टू सखर अगर कोई देख रहा है जल्दी ऑपरेशनल हो जाए यार, बड़ी मेहरबानी।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
ये हाथ है यार, खुदा की कसम बहुत जलालत है, ये बात इनकी सही है, खुदा की कसम।
हम्म। और टिकट्स इतने महंगे हो गए हैं एयर टिकट्स,
टिकट्स टिकट्स बहुत महंगे हो गए, ये बात सही है। अच्छा, किसी एक्ट्रेसेस के साथ आप सीन कर रहे हैं, कोई ऐसा सीन है, कोई रोमांटिक सीन है, इंडोर सीन है, बेडरूम पे कोई डायलॉग है, और आपको पता चला हो इकरा जेलिस हो गई हो, यार ये क्या कर रहा है यार यहाँ से, ये क्या हो रहा है?
हम्म। अच्छा, मैं ना रोमांस में बहुत बुरा हूँ ऑन स्क्रीन।
अच्छा,
मैंने खुद अपने बारे में ये चीज़ नोट की है कि मुझे हंसी आ जाती, तो मैं इतना अच्छा हूँ नहीं। दूसरा, मैंने बहुत ज़्यादा ड्रामाज नहीं किए हैं, तो मुझे, और उसके बाद जो मैंने शादी के बाद जो फिल्में की हैं उसमें रोमांस का कहीं दूर दूर तक सवाल ही नहीं। जावेद इकबाल, चौधरी, <laughs> इसमें कोई सीन ही नहीं था कि मैं कोई रोमांटिक सीन करता किसी के साथ, तो ऐसा कुछ हुआ नहीं है कि मैं, नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, और वो है भी नहीं।
हाँ हाँ, ऐसा नहीं हुआ। अच्छा, माँ को अपनी सारी औलादें अच्छी लगती हैं, तो आपने जितना भी काम किया है इसमें सबसे आप समझते हैं कि यार ये मेरा सबसे अच्छा काम है?
हम्म। आई थिंक जावेद इकबाल में मैंने अच्छी एक्टिंग की है
जावेद इकबाल में।
और वो देखी नहीं गई फिल्म, बैन हो गई है, लेकिन उसमें मैंने अच्छी एक्टिंग की है। कराची से लाहौर भी अच्छी थी, मुझे बुरी नहीं लगती कराची से लाहौर में।
बिल्कुल बिल्कुल, वो डेब्यू मूवी थी आपकी I think,
हाँ जी, हकले वाला जो कैरेक्टर था वो बहुत अच्छा था।
हकले आला बड़ा अच्छा था वो, हो जाए ना एक मशहूर डायलॉग हो जाए ना यार।
हाँ, डायलॉग, उसके एक डायलॉग मुझे अच्छा लगता था कि वो एक दफ़ा एक बाबा ने, एक बच्चे ने बाबा से पूछा कि तुम यहाँ क्यों बैठे हो, तो बाबा ने ध्यान लगाया और बहुत सोच के जवाब दिया कि तुझे क्या तकलीफ है।
वाह वाह वाह, खुदा की कसम मैंने एक प्रैंक किया था यही हकले बन के।
हाँ।
अब मैं किसी से एड्रेस पूछ रहा हूँ, नागन चरंगी की किधर है, अब वो बोल रहा है यहाँ यहाँ जाओ, यहाँ, अच्छा यहाँ यहाँ जाओ, यहाँ से बोलना है, यहाँ से, अब बिल्कुल ठीक हो गया। वो यूँ देख रहा है, बोल रहा ये तो तू सही बोल रहा है, और पीछे हकलाओ के बोल रहा है।
अच्छा, पता है कुछ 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 हकले होते भी हैं ऐसे जो गाना गाने में ठीक होते हैं बिल्कुल, और बात करने में थोड़ा सा करते हैं, और कई दफ़ा जब कोई लंबी बात कर रहे होते हैं तो बिल्कुल एक फ्लो में सही बोल देते हैं, कभी एक लफ्ज़ पे अटक जाते हैं, मुख्तलिफ होते हैं।
हाँ अच्छा, एक लफ्ज़ पे अटक जाते हैं, ये बात सही है।
हाँ, मैंने बड़ी रिसर्च की थी इन चीज़ों पे।
अच्छा, पाकिस्तानी ड्रामा में एक ये भी एक कमेंट्स है या थॉट है कि सास बहू के भी फड्डे बहुत दिखाए जाते हैं, और वो फिर वो पूरा माशरे में अक्कासी होती है कि भाई ये माशरा है और वो नीचे तक इन्फ्लुएंस जाता है। सास बहू के फड्डे दिखा रहे हैं, नए नए तरीके से देख रही है, बहू भी देख रही है, सास भी देख रही है ड्रामा, उसमें तरीके बताए जा रहे हैं किस तरीके से फड्डे हो रहे हैं। और वो उस कॉन्सेप्ट के बारे में आप क्या कहेंगे, ये सास बहू के झगड़े और ये?
अगर आप एक घर की कहानी दिखा रहे हैं, उसमें सास और बहू की लड़ाई को निकाल दें तो क्या बचा आपके पास
अच्छा,
है क्या फिर? इस पूरे हमारे इंटरव्यू में से आप जावेद अख्तर वाली बात निकाल दें और एक दो और मेरी और इकरा वाली बात, हम कितने पैसे कमाते हैं, ये सारी बातें निकाल दें, तो पीछे क्या बातें बची?
हम्म, हम्म, हम्म।
कोई क्यों इंटरेस्टेड होगा कि मैं बड़ा होकर क्या बनना चाहता था?
इसमें लोगों को कोई इंटरेस्ट नहीं है। ये तो थोड़ा बहुत मसाला होता है जो लोगों को चाहिए। अब लोगों को जानना है कि यार वो सास ने फिर क्या किया उसके साथ, क्योंकि उसके अलावा मियाँ रोज़ आके उसको फूल देगा या नाराज़ हो जाएगा या मान जाएगा, इसमें कितना लोग देख लेंगे। तो सास बहू उसको फिसला देना, उसको गिरा देना, उसके सर पे चोट आ जाना, यही सारी चीज़ें हैं फिर जो बच जाती हैं, क्योंकि आपके पास कॉन्सेप्ट तो है ही नहीं था ना, शुरू से ही नहीं था।
बिल्कुल।
कोई कॉन्सेप्ट होता अगर उस पर ड्रामा बन रहा होता। अब देखें ना, आपने आपकी जर्नी है एक पूरी, उसके ऊपर ड्रामा बनाया जाए, कहाँ कहाँ से गुजरा है वो, के कितनी लंबी कहानी है, कैसे आप यहाँ तक पहुँचे, आज अपना एक पूरा स्टूडियो बना के एक चैनल चला रहे हैं।
यस
यहाँ ऐसे तो नहीं शुरू हो गया था ना एक दिन में।
यस एग्जैक्टली।
तो जो जर्नी थी उसमें भी जब आपकी शादी भी हुई, मसाइल भी हुए होंगे, और भी दोस्तों यारों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, लोगों की लड़ाइयाँ फलाना, ये सब कुछ हुआ होगा। इस तरह की कोई कहानी पे भी हम काम नहीं करते ना। हम अगर आपकी भी कहानी बनाएंगे ना, तो आप जब घर के अंदर एंटर होंगे ना, आपकी कहानी वहीं से शुरू होगी।
हम्म।
जब घर से बाहर चले जाएंगे तो कहानी खत्म हो जाएगी। जब बस अंदर अंदर कहानी शूट करते हैं, हम बाहर जाते ही नहीं है।
नहीं ठीक है, ठीक है, फेयर फेयर, सही है, बिल्कुल सही।
तो फिर अंदर तो ये कॉन्स्पिरेसीज, ये पॉलिटिक्स, एंगर, जेलसी, इन चीज़ों पे ही खेल सकते हैं हम।
अच्छा जी, आपका फेवरेट एक्टर पाकिस्तान का?
मैं खुद, हाँ मैं अच्छा हूँ।
खुद? यार यार एक बात बताओ,
मुझे ना अभी मौला जट में फवाद फवाद आ, आ, खान का काम बहुत अच्छा लगा है।
हाँ
और अगर लीडिंग एक्टर्स में आप पूछ रहे हैं तो
अच्छा, तो फवाद खान आपको पसंद है?
जी, मौला जट में बहुत अच्छा काम किया उन्होंने। अब अभी का पूछ रहे हैं ना कि अभी मुझे कौन सा एक्टर पसंद है, तो फवाद खान की मौला जट में परफॉर्मेंस मुझे बहुत अच्छी लगी।
नहीं नहीं, उनका बनता है,
आ, उनकी इसलिए परफॉर्मेंस, बाकी भी बहुत अच्छे थे उसमें सारे एक्टर्स, मगर आ, सुल्तान राही को जहन से निकाल के फवाद को मौला जट में रखना, ये किसी आम एक्टर का काम नहीं था। आप इतने बड़े पहाड़ को सुल्तान राही जो मौला जट के लिए मशहूर थे, वो आपने हटाया तो फवाद खान को वहाँ लाया ना। तो दिमाग में दिमाग में इसको बात को मान लेना कि अब ये मौला जट है, ये बहुत बड़ा कमाल था।
लोगों ने कबूल किया। अच्छा, ऐसा नहीं है कि जो सुल्तान राही की फिल्म थी मौला जट, उसकी ऑडियंस ही मर गई है और ये नई ऑडियंस आई है, उसने उसको उन्होंने पहले वाली मौला जट देखी नहीं, इस वजह से हिट हो गई है।
नहीं तो वो वाली ऑडियंस तो हो भी नहीं सकती अब। जब वो लोग जवान थे, जब सुल्तान राही वाली मौला जट आई थी, वो तो अब नहीं देखेंगे इस मौला जट को, ऑब्वियसली कुछ होंगे कुछ लोग नहीं होंगे, उसकी कास्ट में से इतने लोग नहीं हैं हमारे साथ, सही है, तो वो कैसे हो सकता है।
हम्म यकीनन कास्ट में से नहीं है।
बट उन्होंने बहुत अच्छी बनाई है, मुझे तो बहुत पसंद आई और इंटरनेशनली लोगों को पसंद आ रही है।
बिल्कुल है, बिल्कुल है,
हाँ, तो कुछ कुछ चीज़ें होती हैं जो सबको मिलके सेलिब्रेट करनी चाहिए।
ऐसा ही है, ऐसा ही है।
तो मैं तो इस फिल्म को बहुत सेलिब्रेट करता हूँ।
पाकिस्तान की अभी अच्छी फिल्म है, वाहिद फिल्म है जो कि रिकॉर्ड तोड़े, अच्छी बात है, आइस ब्रेकिंग मूवीज है।
हाँ बिल्कुल, बाकी भी कमाल काम हो रहा है, कमली बनी है या बाकी जो मूवीज़ आई हैं।
भाई बेस्ट विशेस आपको, और आप फिल्म भी कर रहे हैं, मुझे पता चला है एक अपकमिंग
Thank you sir. जी, एक फ़िल्म पे काम हो रहा है और एक फ़िल्म इंशाल्लाह शूट पे जा रही है। एक मैं ख़ुद डायरेक्ट करना चाह रहा हूँ और एक में मैं एक्टिंग कर रहा हूँ।
अच्छी वाली फिल्म कर रहे हैं,
अल्लाह करे बस बैन ना हो ये वाली।
अच्छा। नहीं नहीं यार अच्छा जो बैन होंगी बदनाम होंगे तो क्या नाम ना होगा? वो ज़्यादा नोटिस में आती है। ये बैन क्यों हुई है इसे तो देखेंगे।
हाँ जी। हाँ अल्लाह करे।
तो नहीं बेस्ट विशेस आप बहुत अच्छे एक्टर हैं आपकी वाइफ भी बहुत अच्छी काम कर रही हैं और आप अच्छी फैमिली है और पाकिस्तान में लोग आपसे प्यार करते हैं।
बहुत शुक्रिया।
और हम भी आपसे प्यार करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका पॉडकास्ट में आना।
थैंक यू.
और ख़वातीन हज़रात पॉडकास्ट यकीनन आपने इंजॉय की होगी। यासिर हुसैन साहब आए। इस नफ्सा नफ्सी में कोई अगर वक्त दे देना वही सबसे कीमती चीज़ है। वक्त दिया इन्होंने, इसका शुक्रिया। और इस पॉडकास्ट को यहीं ब्रेक लगाएंगे इस यकीन के साथ और इस अपनेपन के साथ कि अपना और दूसरों का बहुत ख्याल रखिएगा। मुझे और यासिर हुसैन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।